हेलो स्टूडेंट, आज हम लोग Class 8 Excerise 2.2 का क्वेश्चन नंबर 3 से लेकर 5 तक समझाने जा रहे हैं। कल हमने पिछले वाले वीडियो में ये फर्स्ट और सेकेंड इसका समझाया था, आज हम क्वेश्चन नंबर 3 समझा रहे हैं। इसके अंदर में एक जो है ना आइसोसेल ट्रायंगल है, जिसका बेस जो है ना दिया हुआ है, ये आइसोसेल ट्रायंगल है, ये इक्वल साइड है, इनका बेस दिया हुआ है फोर बाई थ्री सेंटीमीटर, ठीक है। इसका लेवल कर लेते हैं और जो ये इक्वल साइड से ये हमको फाइंड करने तो इसको हम लेट कर लेते हैं कि एक्स है। तो यहाँ पर लिखेंगे let equal side of isosceles triangle be x centimetre, ठीक है। और इसकी पेरीमीटर दे रखी है, पेरीमीटर इक्वल टू दे रखा है four hundred two by fifteen centimetre, ये गिवन है आपका। तो पेरीमीटर ऑफ ट्रायंगल जो होता है ये होता है A B plus B C plus C A, ये दिया हुआ। इसको आप, अ, फ्रैक्शन में कर लेना, फिफ्टीन फोर जो होता है सिक्सटी और ये होता है, अ, सिक्सटी टू बाई फिफ्टीन, ठीक है। और ए बी लिखना कितना है, ए बी एक्स ही है आपका, बी सी आपका फोर बाई थ्री है और सी ए भी आपका एक्स है। और इसको सोल्व करना है, लाइक टर्म कर लेना, एक्स और एक्स ये दोनों एक साथ हो जाएंगे, x plus x equal to sixty two by fifteen, और ये, ये दोनों लाइक टर्म है, ये प्लस में तो इधर आके माइनस हो जाएगा। एक्स और एक्स को प्लस करेंगे ये टू एक्स हो जाएगा, इसका एलसीएम ले लेंगे फिफ्टीन, ये सिक्सटी टू ही हो जाएगा, माइनस थ्री फाइव या फिफ्टीन होता है तो इसको फाइव से मल्टीप्लाई कर देना, फाइव फोर जा होता है ट्वेंटी, तो टू एक्स इक्वल टू हो जाएगा आपका माइनस करके टू, सिक्स में टू जाएगा फोर बाई फिफ्टीन, ठीक है। तो एक्स इक्वल टू हो जाएगा आपका फोर्टी टू बाई फिफ्टीन और टू मल्टीप्लाई में था तो डिवाइड में आ जाएगा, टू से ये कैंसिल हो जाएगा ट्वेंटी वन, ठीक है, थ्री से हो जाएगा थ्री फाइव जा और थ्री सेवन जा, तो देयरफॉर एक्स की जो वैल्यू है ये आपका आ जाएगा सेवन बाई फाइव सेंटीमीटर। तो इसको जो है ना आप लिख देना इसमें मिक्स, मिक्स, मिक्स फ्रैक्शन में, तो ये one and two by five हो जाएगा, फाइव वन जा फाइव और two seven by five centimetre, ठीक है। तो ये इसके इक्वल साइड जो होंगे ना, इनके जो आइसोसेल ट्रायंगल के जो इक्वल साइड है वो जो है ना one and two by five centimetre जो है ना होगा। नीचे आपको आंसर लिख देना है इसका, ठीक है। ये जो है ना ये फाइनल आंसर हो गया। अब हम क्वेश्चन नंबर फोर, फोर हम बता रहे हैं, फोर देखते हैं कैसे बनेगा।
फोर में आप ये दो नंबर का जो है ना डिफरेंस दिया हुआ है, ये आपका जो है ना फिफ्टीन दिया हुआ है, तो एक नंबर जो है ना आपको लेट करना है, let the number be x, तो अदर नंबर इसका हो जाएगा एक्स प्लस फिफ्टीन, यानी एक नंबर जो है दूसरे नंबर से पंद्रह फिफ्टीन ज़्यादा है। तो इन दोनों का सम जो है ना दिया हुआ है according to question, sum of two number, sum of two numbers जो दिए हुए हैं ये दिया हुआ है आपका 95, ठीक है। अब इसको सोल्व करते हैं, दोनों का सम यानी x और x प्लस फिफ्टीन दोनों हो गए इक्वल टू 95। अब इसको सोल्व कर लेते हैं, तो ये x और x कितना होता है टू एक्स हो गया, और ये इसको लाइक टर्म कर लीजिए 15, तो टू एक्स इक्वल टू हो जाएगा जीरो, नाइन में से वन जाएगा एट, तो x इक्वल टू हो जाएगा एट बाई टू, यानी टू फोर्टी जाए, यानी x आपका कितना हो गया फोर्टी, एक नंबर आपका फोर्टी आ गया। तो अदर नंबर जो है ना आप निकाल लें, तो अदर नंबर कितना हो जाएगा, अदर नंबर हो जाएगा x प्लस फिफ्टीन है ना, तो forty plus forty plus fifteen कितना होता है, ये होता है फिफ्टी फाइव, ठीक है। तो ये दूसरा नंबर जो है ना आपका फिफ्टी फाइव, तो दोनों नंबर हो गया आपका, एक फोर का फोर्टी, एक हो गया फिफ्टी फाइव, ठीक है। तो ये हो गया आपका जो है ना फोर्थ नंबर क्वेश्चन। अब हम फिफ्थ नंबर क्वेश्चन भी समझा देते हैं, सारे क्वेश्चन ना अलग अलग हैं, ठीक है। फिफ्थ नंबर में जो है ना आपको दिया हुआ है रेशियो दिया हुआ है, दो नंबर का रेशियो है, ये फाइव रेशियो थ्री है, तो लेट कर लेते हैं, let the ratio, let the ratios are हो गया आपका, एक हो गया फाइव एक्स एंड दूसरा हो गया थ्री एक्स, ठीक है। दोनों का डिफरेंस ना एटीन गिवन है, डिफरेंस बाय डिफर बाय है, डिफर बाय एटीन है, ये गिवन है। तो डिफर का मतलब हो गया डिफरेंस दोनों का, तो five x minus three x according to question लिख देना, इक्वल टू ये एटीन गिवन है। तो फाइव में से थ्री माइनस होगा तो ये टू एक्स हो गया एटीन, तो एक्स इक्वल टू कितना हो जाएगा eighteen by two, two nine जा एटीन। तो एक नंबर जो है ना ए, नाइन हो गया एक्स, तो रेशियो इसका कितना हो जाएगा वो हम निकाल लेंगे। तो नंबर्स हो जाएंगे इसमें, नंबर्स आर हो जाएंगे फाइव एक्स है ना, तो five x five into nine कर लेना, नाइन फाइव जाए फोर्टी फाइव हो जाएगा। और आपका ये है थ्री एक्स है तो ये हो जाएगा three into nine, nine three जा ट्वेंटी सेवन। तो ये दो नंबर जो है ना आपके एक फोर्टी फाइव और एक ट्वेंटी सेवन हो जाएंगे, ठीक है। और कोई प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट बॉक्स में बताना, इसको हम फिर क्लियर कर देंगे। Thank you student.